हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका इस क्लास में, जिसमें आपको पढ़ा रही है क्लास फाइव के इंग्लिश की workbook, that is workbook of petals, यानी पीटल की वर्कबुक, जिसमें आज पढ़ा रही है आपको Day 22 और चैप्टर का नाम है क्रो एंड ए फॉक्स, एक कौवा और लोमड़ी, जो आपने कहानी बुक में पढ़ी है। यहाँ पर चित्रों के माध्यम से उसको समझाया गया है। Let me eat this roti. अब कौवा ये सोच रहा है चलो हम इस रोटी को खाते हैं। अब इधर लोमड़ी ने उसको देख लिया तो वो कहती I am hungry, मैं भूखी हूँ। अब वो सोच रही है आई नीड टू ईट, मतलब लोमड़ी ये सोच रही है कि ये रोटी हमें खानी है। वाह ये रोटी, और उसने ये देख ली इसमें, वाह अरे रोटी तो बहुत अच्छी है। अब देखिएगा यहाँ पर कुछ इससे संबंधित क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं कि which are the animal in this story, story में कौन कौन है, तो आप लिखेंगे ए क्रो, द क्रो या a crow and a fox, एक कौवा और लोमड़ी। Which bird have wings and beak, write three names. अब यहाँ पर ये कहा जा रहा है किन पक्षियों के पंख और चोंच होती है, तीन नाम लिखेगा। तो आप तो एक तो क्रो ही लिख सकते हैं, पीकॉक लिख सकते हैं और डक लिख सकते हैं। बहुत से पक्षी ऐसे हैं जिनके पंख और चोंच होते हैं। विच एनिमल रन, मतलब सभी के होते हैं, जो भी पक्षी हैं उनके पंख और चोंच सभी के होते हैं। विच एनिमल रन फास्ट, अब कौन से जानवर तेज दौड़ते हैं उनके तीन नाम लिखिएगा इसमें। तो आप लिख सकते हैं इसमें एक लोमड़ी का ही नाम लिख दीजिएगा, डॉग लिख दीजिएगा और डियर लिख दीजिएगा और टाइगर लिख दीजिएगा, लॉयन लिख दीजिएगा, यानी सब तेज दौड़ते हैं। Which are your favourite bird and animal, आपके सबसे अच्छे या आपको पसंद आने वाले किसी एक मतलब पक्षी और एक जानवर का नाम आप लिखें। तो आप लिख दीजिएगा पीकॉक और जानवर में आप लिख दीजिएगा काव, या आपको जो पसंद हो वो उनके नाम लिख सकते हैं आप। देखते हैं नेक्स्ट 23 डे की class. How to get that roti. अब लोमड़ी ये सोच रही है कि इस रोटी को हमें कैसे मिले, आइडिया, कुछ उसके दिमाग में ऐसा आइडिया है जिससे कौवे की चोंच में जो रोटी है वो हमारे पास आ जाए। Hi crow, you sing so good. अब इसी लोमड़ी क्या कह रही है उससे, अरे अरे कौवे तुम तो बहुत अच्छा गाते हो। काव काव काव। अब वह गाने भी लगा, उसकी तारीफ कर दी, तुम तो बहुत अच्छा गाते हो, तो वह गाने लगा। तो जब वह चोंच खोलेगा तो होगा क्या, आहा I will eat this roti, हा हा हा। अब उसने रोटी उठा के वह लोमड़ी भाग गई और कह रही है मैं खाऊंगी अब। तो कौवे को उसने बना लिया बेवकूफ़। अब इससे संबंधित क्वेश्चन पूछे गए हैं। Which bird is back in black in colour, कौन सा पक्षी ऐसा होता रंग में काला, तो आप लिख देंगे crow. Which bird is sitting on the tree, पेड़ पर कौन बैठा था, तो आप लिख देंगे क्रो।
अब यहाँ पर आपको ट्रू फॉल्स बताने हैं, सही गलत। कि द फॉक्स वाज हंग्री, क्या लोमड़ी भूखी थी? लोमड़ी बिल्कुल भूखी थी, तो आप ट्रू पे कर देंगे टिक। द क्रो सिंग वेल, क्या कौवा ने अच्छा गाया? नहीं, कौवा कहाँ अच्छा गा पाता। The fox was sitting on the tree, क्या लोमड़ी पेड़ पर बैठी थी? नहीं, false. The fox run away with roti, रोटी लेकर के लोमड़ी भाग गई? बिल्कुल भाग गई। तो ये थे इसमें। देखते हैं नेक्स्ट डे की क्लास। Day 24 है, read the passage. This is a peacock, ये एक मोर है। The peacock is our national bird. अब देखो यहाँ से आपको पता चलेगा हमारा राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है, तो मोर है। It has a beautiful blue velvet colour on its long neck. इसकी पर्पल कलर की बहुत सुंदर गर्दन होती है। लॉन्ग नेक लंबी होती है और पर्पल कलर की बहुत सुंदर होती है। It dance during the rainy season, और बरसात के सीजन में आप इसको नाचते हुए कहीं ना कहीं बागों में देख सकते हैं, या ये रेनी सीजन में नाचता है, बरसात के सीजन में ये नाचता है। Complete the sentence using the word, ये जो शब्द दिए गए इनका प्रयोग करके आपको यहाँ भरना। दिस इज ए पैरट, ये एक तोता है। The parrot is very cute bird, cute माने होता है सुंदर, तोता एक बहुत सुंदर चिड़िया है। इट्स कलर इज, इसका कलर कैसा है? ग्रीन, तोता हरा रंग का होता है। It has a red beak, इसकी लाल रंग की चोंच होती है। इट इज ईटिंग, क्या खा रहा है ये? कॉर्न, मक्का। तो ये फिल इन द ब्लैंक्स किए जा सकते थे। इसी प्रकार से इसमें लास्ट क्वेश्चन ये है कि write the name of the young ones, इनके बच्चों के नाम आपको लिखने हैं यहाँ से देख करके। जैसे लायन, लायन के बच्चे को कहते हैं cub, C U B. Dog, dog के बच्चे को कहते हैं पप्पी यानी पिल्ला। शीप के बच्चे को कहते हैं लैम, मेमना। और रैबिट के बच्चे को कहते हैं बन्नी, खरगोश का बच्चा। और बर्ड के बच्चे को कहते हैं नेस्टलिंग, चिड़िया का बच्चा नेस्टलिंग कहलाता है। और कॉक, मुर्गे का बच्चा होता है चिक। ठीक है, देखते हैं Day 25 की क्लास। 25 डे है। यहाँ पर जो लिखे हुए हैं इनकी आवाज़ें दी गई उनसे संबंधित वो जानवरों के नाम लिखने। जैसे नंबर 1 पे लिखा क्वेक क्वेक, अब क्वेक क्वेक कौन करता है, इसमें नंबर 1 पड़ा होगा जिसके ऊपर, वो आपको इसमें भरना है। डक, डी यू सी के, जो नंबर पड़ा, जैसे एक नंबर था तो एक नंबर जिसके ऊपर लिखा हुआ वो लिख दिया। अब 2 नंबर घू घू कौन करता है, घू घू ये करता पिजियन।
कबूतर के नाम लिख दीजिए यहाँ पर। क्लक क्लक, नंबर तीन पर क्लक क्लक कौन करता है? हैन, यानी कॉक लिख दो, मुर्गा। और चार में काव काव, क्रो, कौवा करता है। खू कुहू कुहू, कुहू कुहू करती है कोयल। पीहू पीहू करता है सिक्स, सिक्स नंबर पर इसमें है मोर, पीकॉक। म्यू म्यू करती है कैट। बा बा एट नंबर पर, एट नंबर वाला है ये, मतलब सीप। ओइंक ओइंक, ओइंक ओइंक ये कौन करता है? नाइन नंबर पर लिखा हुआ है पिग, शुअर। और दस नंबर पर लिखा हुआ ई हा ई हा, मतलब गधा ढेपू ढेपू करता है, तो इसका नाम हम लिख देंगे यहाँ पर आश, ए डबल एस। लास्ट है इस क्लास का लास्ट क्वेश्चन है। Hi I am duck, this is my beak. ये साइन दिया गया जिस पर ये एरो जा रहा है वो नाम लिखना है। बीक माने होती है चोंच। हाय I am lion, मैं शेर हूँ, दिस इज माई टेल, ये मेरी पूंछ है। I am fish, मैं मछली हूँ, दिस इज माई फिंच, पंख हैं। हाय I am cow, मैं गाय हूँ और ये मेरे हॉर्न, हॉर्न होते हैं सींग। I am parrot, मैं तोता और ये मेरे विंग हैं, पंख। देखो W I N G wing माने पंख होते हैं जैसे किसी पक्षी के, और फिंज माने भी पर कह सकते हैं या पंख कह सकते हैं, लेकिन वो मछली के होते हैं। तो मछली उड़ती तो है नहीं, इसलिए उनको पर कहते हैं। ठीक, तो इस क्लास में हमने आपको a fox and a crow जो कहानी है उससे संबंधित एक्सरसाइज हमने कंप्लीटली आपको करवा दी। आशा करता हूँ आपने समझ पाई होगी। That's all. जय हिंद, जय भारत।